आप सभी का बहुत बहुत वेलकम है हमारे YouTube channel Om graphics में। तो फ्रेंड्स, आज के इस ट्यूटोरियल में हम बात करेंगे एडियस में dissolve किस तरीके से लगाया जाता है। मान के चलिए कि आपके पास बहुत सारा क्लिप है और सारे क्लिप को एक साथ आप dissolve लगाना चाहते हैं तो किस तरीके से लगाएंगे, तो आज उसका हम सारा प्रोसेस आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। उसका सेटिंग क्या है, उसका शॉर्टकट की क्या है, तो सारे चीज़ का जानकारी dissolve के बारे में हम आपको यहाँ पे इस वीडियो में बता देंगे, ताकि आपको कभी भी dissolve लगाने में प्रॉब्लम ना हो। तो फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए और फोटोशॉप वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड अगर कुछ भी जानकारी लेना है तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाएं, वहां पे कमेंट करें, हम उस टाइप का ट्यूटोरियल हम आपके सामने ज़रूर लेके आएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम एडियस को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे मेरा एडियस है और इसको ओपन करते हैं डबल क्लिक करके। तो ये जब डबल क्लिक कीजिएगा तो थोड़ा सा टाइम लेता है एडियस ऑन होने में, ज़्यादा टाइम नहीं लेगा, मुश्किल से 10 सेकेंड 15 सेकेंड। ये देखिए इस तरीके से एडियस ओपन हो गया। यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे चले जाना है और 9020 एंड 1080 25 फ्रेम से लेके ओके कर लेना। ये एडियस ओपन हो गया। अब देखिए इसमें समझने वाली बात क्या है, गौर से आप ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले तो ये बिन को हम यहाँ से, सॉरी सीक्वेंस को हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं, इसका कोई ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे हम डबल क्लिक करके जो मेरा ओरिजिनल वीडियो शूट किया हुआ है कैमरा से, उसको हम यहाँ पे इंपोर्ट कर लेते हैं। यहाँ पे डबल क्लिक करके या फिर कंट्रोल ए प्रेस करके यहाँ से ओपन कीजिएगा तो ये सारे बिन के अंदर आ जाएगा। ये देखिए सारे बिन के अंदर आ गया और बिन के अंदर जब आ गया तो इसको कंट्रोल ए प्रेस करके आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है यहाँ पे टाइमलाइन पे। तो ये सारे वीडियो टाइमलाइन पे आ गया। अब देखिए dissolve क्या होता है। dissolve यही होता है कि एक वीडियो दूसरे वीडियो में मर्ज हो जाता है। मतलब कि यहाँ पे जो आपको दिख रहा है, जैसे हम इस वीडियो को चलाते हैं तो यहाँ पे देखिए एक ब्लिंक आ रहा है, तो ये ब्लिंक को वो ख़त्म कर देता है, मतलब दोनों वीडियो को वो मर्ज कर देता है, तो उसी को dissolve हम लोग बोलते हैं। dissolve का एक इफ़ेक्ट होता है, इफ़ेक्ट पैनल में आप जाइएगा जब तो यहाँ पे एक इफ़ेक्ट आपको देखने को मिलेगा। इस तरीके का बहुत सारा इफ़ेक्ट है, उसमें आपको चल जाना है टू डी इफ़ेक्ट में, जहाँ पे ट्रांजिशन लिखा हुआ है। टू डी इफ़ेक्ट में यहाँ पे देखिए dissolve का एक यहाँ पे आपको मिल जाएगा dissolve. तो यहाँ से आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके आप यहाँ पे लाके छोड़िएगा तो क्या होगा कि ये dissolve लग गया। यहाँ पे देखिए एक वीडियो बंद हो रहा है और एक वीडियो चालू हो रहा है। लेकिन आपको क्या करना है, आपको क्या करना है कि एक साथ सारे वीडियो में डिजॉल्व लग जाए, तो उसका शॉर्टकट की होता है कंट्रोल पी। कंट्रोल पी आप जब प्रेस कीजिएगा कीबोर्ड में तो सारे में डिजॉल्व लग जाएगा। लेकिन उसमें कंडीशन क्या है, कंडीशन यही है कि जब आप फर्स्ट टाइम एडियस को इंस्टॉल कीजिएगा, जब आप फर्स्ट टाइम एडियस को इंस्टॉल कीजिएगा तो आपका कंट्रोल पी जो है वो काम नहीं करेगा। उसके लिए आपको एक सेटिंग करना होता है। वो सेटिंग क्या है आप ध्यान से देखिए। तो वो सेटिंग को सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि क्या करना है, ताकि आपका, जैसे अभी मेरा सेटिंग किया हुआ है तो हम कीबोर्ड के बटन से जैसे ही कंट्रोल पी प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं इस तरीके का मेरा डिजॉल्व लग गया, मतलब कि एक वीडियो को दूसरे वीडियो से ये मर्ज कर देता है, मतलब ब्लिंक आपको पता नहीं चलेगा। देख सकते हैं डिस्प्ले पे वीडियो देखिए, एक वीडियो ऑन हुआ, एक वीडियो ऑफ हुआ, इस तरीके से आपको दिखेगा। तो ये सारे में एक साथ कैसे लगाना है उसी का टॉपिक हम आज बताएंगे। तो देखिए सबसे पहले तो आपको यहाँ से सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यूजर सेटिंग पे क्लिक करना है। देख लीजिए सेटिंग पे जाना है, यूजर सेटिंग पे जाना है। तो यूजर सेटिंग पे जैसे ही जाइएगा तो ये चार पांच चीज़ का यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा। एप्लीकेशन है, प्रीव्यू है, यूजर है, तो इस तरीके का। तो आपको ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करना है, हम सिंपल तरीके से आपको बता देते हैं कि करना क्या है। यहाँ पे आप एप्लीकेशन में चले जाइएगा, एप्लीकेशन पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो चार पांच ऑप्शन और आएगा। बैकग्राउंड जॉब है, मैच है, फ्रेम है, अदर है, प्रोजेक्ट फाइल है, ये सब। तो आपको क्या करना है, सबसे लास्ट वाला जो टाइमलाइन लिखा हुआ है इस पे आपको चले जाना है टाइमलाइन पे, और जो इतना ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है सबको आप छेड़िएगा नहीं, नहीं तो फिर सेटिंग आपका बहुत ख़राब हो जाएगा और आपको समझ में नहीं आएगा कि किस चीज़ को हम सेलेक्ट कर लिए और ये मेरा इस तरीके का प्रॉब्लम आने लगेगा। तो आपको क्या करना है, फिर से आप देख लीजिए, एप्लीकेशन में चले जाइएगा, टाइमलाइन पे चले जाइएगा। अब जब फर्स्ट टाइम आप जब एडियस को इंस्टॉल करते हैं तो इसमें टिक लगा हुआ रहता है, मतलब चेक किया हुआ रहता है इस तरीके से। ये जब चेक कर लेंगे और ओके करेंगे तो अब इसमें क्या है कि हम कंट्रोल पी प्रेस करते हैं तो अब डिजॉल्व ये नीचे लग रहा है, मतलब कि एक क्लिप छोड़ के, मतलब इस क्लिप में नहीं लगा, इसके बाद में लगा। तो ये थोड़ा सा दिखाते हैं आपको वीडियो प्ले करके, आपको लगेगा कि देखिए डायरेक्ट बंद हो गया, तो ये नहीं होना चाहिए। तो ये कंट्रोल पी से हम कर रहे हैं, लेकिन कुछ अजीब तरीके से यहाँ पे इफेक्ट लगा दे रहा है, लेकिन ये चीज़ नहीं करना है। यहाँ पे आपको चले जाना है सेटिंग में, यूजर सेटिंग में, और यहाँ से आपको टाइमलाइन पे क्लिक करना है। और ये जो चेक किया हुआ रहेगा, जब आप एडियस को फर्स्ट टाइम इंस्टॉल कीजिएगा सिस्टम में तो ये चेक किया हुआ रहेगा, तो इसको आपको अनचेक कर लेना है बस। अब यहाँ से अप्लाई कीजिए और ओके कर लीजिए। तो ये क्या हुआ, अप्लाई ओके जैसे ही करेंगे तो अब देखिए जितने भी वीडियो में आपको लगाना है ट्रांजिशन dissolve का, तो आपको शिफ्ट प्लस ए प्रेस कर लेना है तो ऑल सेलेक्ट हो जाएगा। कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट नहीं करना है, शिफ्ट ए से ऑल सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको कंट्रोल पी प्रेस करना है। तो आप देख सकते हैं सारे वीडियो में यहाँ पे बीच में एक इफेक्ट लग गया ट्रांजिशन का। तो एक तो ये तरीका है। अब दूसरा तरीका क्या है कि आप इफेक्ट में चले जाइएगा, यहाँ पे देखिए ट्रांजिशन लिखा हुआ है, तो ट्रांजिशन को आप पकड़ के यहाँ पे बीच में लगा सकते हैं, लेकिन आपको बारी बारी से सारे वीडियो में क्लिप में लगाना पड़ेगा, तो ये आपका मेहनत थोड़ा सा टाइम बर्बाद हो जाएगा। अब देखिए ये dissolve जो है, आप कोई सिनेमैटिक्स काम बना रहे हैं या फिर आप आ, कोई भी प्री वेडिंग का एडिटिंग कर रहे हैं, तो ये बहुत ज़्यादा काम करता है। इसमें काम क्या करता है कि अगर इस वीडियो को हमें स्लो करके लास्ट करना है, मतलब कि इसको धीरे धीरे बंद करना है, तो यहाँ से dissolve को ले आइए और यहाँ पे लाके इसको छोड़ दीजिए। अब मान के चलिए कि यहाँ पे वीडियो मेरा लास्ट हो रहा है, तो लास्ट हो रहा है तो इसको आप थोड़ा सा पकड़ के इस तरीके से खींच दीजिएगा, तो क्या होगा कि वीडियो को जब प्ले करेंगे और जो लास्ट होगा तो धीरे धीरे उसका ऑफ होगा, मतलब कि लाइट धीरे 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 वो कम होते जाएगा और लगेगा कि ये मूवी बंद हो रहा है। तो ये सब dissolve का काम है और बहुत ही बेहतर काम करता है dissolve. आप हर चीज़ में लगा सकते हैं, आप वीडियो है, वीडियो सॉन्ग है, क्लोजअप सॉन्ग है, या फिर आप हाईलाइट बना रहे हैं, तो ये बहुत ही बेहतरीन एक इफेक्ट है। तो फ्रेंड्स ये tutorial आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और हमारे चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फोटो एडिटिंग, वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड अगर आपको और कुछ सीखना है तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाएं, वहां पे कमेंट करें, हम उस टाइप का tutorial हम आपके सामने जरूर लेके आएंगे। तो आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।